हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण एवं रचना कक्षा पाँच, लेसन है आपके इलेवन। लेसन का नाम है नीति के दोहे। इसमें आपके कबीर के दोहे हैं और रहीम के दोहे हैं। टोटल आपके सात दोहे हैं, जिसमें पहला दोहा आपके हैं कबीर का। बुरा जो देखन में चला, बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा अपना, मुझ सा बुरा न कोई कबीरा, मुझ सा बुरा न कोई। अर्थात इस श्लोक में कबीर दास कहना चाहते हैं कि जब मैं दुनिया में बुरे व्यक्ति को ढूँढने निकला तो मुझे कोई भी बुरा नहीं दिखाई दिया, लेकिन जब मैं अपने दिल ही की तलाश की तो पाया कि खुद से बुरा और कोई नहीं। भाव यह है कि स्वयं की बुराई पहले देखनी चाहिए। इस श्लोक के माध्यम से आपको यही समझाया गया है कि दूसरों में बुराई ढूँढने से पहले खुद की बुराई में बुराई को देख लीजिए। इस श्लोक में कठिन शब्दार्थ है अपने आपके देखन, देखने के लिए, मिलिया, मिला, अपना, अपना। कबीर का दूसरा श्लोक है, गुरु गोविंदा खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंदियो बताए, कबीरा गोविंदियो बताए। अर्थात इस श्लोक का अर्थ है या इस दोहे का अर्थ है, मेरे सामने गुरु और ईश्वर दोनों खड़े हैं। अब मैं सबसे पहले किसके चरणों को प्रणाम करूं, अर्थात दोनों में किसे बड़ा मानूं। फिर मेरे मन में विचार किया कि मुझे अपने गुरु पर बलिहारी होना चाहिए और उनका उपकार मानना चाहिए, जिनके कारण आज मुझे ईश्वर तक पहुंचने का मार्ग मिला है। इस श्लोक के माध्यम से हमें ये समझाया गया या इस दोहे के माध्यम से हमें ये समझाने की कोशिश की गई है कि हमारे सामने हमारे गुरु और ईश्वर दोनों खड़े हैं, तो हमें पहले गुरु को सम्मान देना चाहिए, क्योंकि हमें ईश्वर तक पहुंचाने में सबसे बड़ा मार्ग दिखाने वाला हमारा गुरु ही होता है। इस दोहे में से आपके शब्दार्थ है गोविंद, ईश्वर, दाऊ, दोनों, काके, किसके, बलिहारी, न्योछावर, आपने, आपके। कबीरदास जी का दोहा है, साई इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु न भूखा जाए कबीरा, साधु न भूखा जाए।
इस श्लोक में कबीरदास जी कहना चाहते हैं, भगवान से निवेदन करते हैं कि हे भगवान, आप मुझ पर इतनी कृपा करना या इतना धन दे दीजिए कि जिससे मेरे परिवार का भरण पोषण हो जाए। इसके साथ मैं भी भूखा ना रहूँ और अपने द्वार पर आए हुए सज्जन का भी सत्कार कर सकूँ। इसके अतिरिक्त मुझे अधिक धन नहीं चाहिए। इसमें वो भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि मुझे इतना धन दीजिए कि मेरे परिवार का भरण पोषण हो सके और मेरे द्वार पे आए हुए सज्जन का सत्कार हो सके और इससे अधिक धन मुझे नहीं चाहिए। इस दोहे में आपके शब्दार्थ हैं साई, भगवान, कुटुंब, परिवार, साधु, सज्जन, संत। इसमें है आपके प्रश्न उत्तर। कबीर ने बुरे व्यक्ति को ढूंढना चाहा तो क्या मिला? कबीर को बुरा व्यक्ति कोई नहीं मिला, स्वयं को ही बुर, उन्होंने बुरा माना। दूसरा प्रश्न है, कबीर ने ईश्वर से कितना धन मांगा है? उसका उत्तर है, जिससे धन परिवार का भरण पोषण हो जाए और अतिथियों की सेवा हो जाए। तीसरा प्रश्न है, गोविंद को प्राप्त करने का मार्ग कौन दिखाता है? तो उसका उत्तर है, गोविंद को प्राप्त करने का मार्ग गुरु ही दिखाता है। चौथा प्रश्न है, मुझसा बुरा न कोई कहकर कबीर ने क्या संकेत किया? कबीर ने संकेत किया कि हम संसार में अवगुण तलाश करते हैं, लेकिन यदि हम अपने को देखेंगे तो सारे अवगुण स्वयं के भीतर पाएंगे, अतः स्वयं का अवलोकन करना चाहिए। आधा बचा हुआ लेसन हम नेक्स्ट डे पढ़ेंगे।